मुखेमंत्री कमलनाथ के बीज़पी नेता ओपर दिये गए बयाम के बादपूर वसीम शवरा सिंग चौहन ने पलटवार करते हुए का कि बीज़पी को रस गुलना ना समझें और वो इसे खा नहीं पाएंगे बीज़पी का हर कारकरता और नेता समर्पित है इस पर हमें गर्व है कि हमारी नेता नैरेंद्र वोदी है आपको बताने के रविवार कुछ हिन्वारा में सियम कमलनाथ ने कुसमारिया के बाद और कौन बीज़पी नेता कॉंग्रेस में आएगा कि सवाल पर कहा कि बीज़पी छोड़ दी है कुसमारिया ने अपनी बात स्पश्च कर दी है और आज की बीज़पी और जिस पार्टी में उन्होंने प्रवेश किया था वे काफी अलग है रामकृष्टु कुसमारिया का कॉंग्रेस में स्वागत है बावलाल कौर को लेकर कमनलाथ ने कहा कि उनका तो मैं कुछ नहीं कह सकता तो पूर्व मोखे मंत्री शवराज सिंग चौहान कहते नजर आए है कि बीज़पी को रसकुला ना समझें जैसे वो खान नहीं पाएंगा और उसी पर वार पलेट वार का दोर लगता जा रही है कमनलाथ भी कहते नजर आए है उन्होंने कहा है कि पहले की बीज़पी और अभी की बीज़पी में फर्क है किस तरीके से उनके कितने बड़े नेता हमारी पार्टी में शामिल हो गए है तो आगे आगे देखिया और क्या होता है तो कही न कही लोकसभा चुनाव से पहले ये इशारा किया जा रहा है कि और भी ऐसे बीज़ेपी के नेता हैं जो कॉंग्रिस के संपर्क में हैं लहाजा लोकसभा चुनाव आते आते ये भी संपर्क हो सकता है कि उनके तमाम बड़े दिगज नेता कॉंग्रिस में शामिल हो ये हवाला या कहीं न कहीं एक हिंट कॉंग्रिस की ओर से कमलनात्र ने दिया है